एक राजा के तीन संतानें थी। राजा ये निर्णय नहीं कर पा रहा था कि तीन संतानों में से किस संतान को अपने राज्य का उत्तराधिकारी बनाया जाए। राजा चाहता था कि वो उम्र के हिसाब से अपने राज्य का उत्तराधिकारी न बनाए, बल्कि योग्यता के आधार पर अपने राज्य का उत्तराधिकारी घोषित करे। राजा जब अपनी तरफ से कोई समाधान न निकाल पाया तो उसने अपने राजगुरु को आमंत्रित किया। राजगुरु के सामने अपनी समस्या रखी और राजगुरु ने कहा कि राजन, इसके लिए मुझे आपके तीनों राजकुमारों की परीक्षा लेनी पड़ेगी। आप एक काम कीजिए, आप सौ सौ स्वर्ण मुद्राओं की तीन थैलियां मेरे पास मंगवा दीजिए। राजगुरु ने तीन थैलियां मंगाई सौ सौ स्वर्ण मुद्राओं की। तीनों राजकुमारों को बुलाया गया। एक एक राजकुमार को सौ सौ मुद्राओं की थैली पकड़ा दी गई और कहा गया कि बच्चों, तुम्हें मात्र ये एक एक थैली दी जा रही है और आज की शाम होने तक तुम्हें इस एक थैली का उपयोग करके अपने अपने राजमहल को पूरा भरना है। अब ये तुम्हें अपनी बुद्धि से सोचना है कि वो क्या चीज है कि जिससे कि तुम्हारा राजमहल भरा जा सके। ध्यान रखना, कहीं से भी एक इंच भी तुम्हारा राजमहल खाली नहीं रहना चाहिए। तीनों राजकुमार निकल पड़े। एक राजकुमार ने पांच घंटे की मशक्कत की, सारे मार्केट का पता किया, लेकिन उसे ऐसी कोई भी चीज ना मिल पाई कि जिससे कि वो अपने पूरे राजमहल को मात्र सौ स्वर्ण मुद्राओं के खर्च से भर सके। आखिर गांव की तरफ बढ़ा और उसे एक पैसे में दस कंडे, एक पैसे में दस थेपड़ियां, गाय के गोबर की थेपड़ियां, कंडे और घास फूस, वो उसे इतनी तादाद में मिल गए कि सौ रुपये में उसका पूरा राजमहल भरा जा सके। दूसरा राजकुमार भी निकला, उसने भी मशक्कत की और अंततः खेतों में से उसने कपास और रुई खरीद ली और रुई और कपास खरीद करके अपने राजमहल को पूरा भर दिया।
तीसरा राजकुमार भी निकला, वो तो आधे घंटे में ही लौटकर आ गया। सबने अपने अपने तरीके से राजमहल को भरने का प्रयास किया। शाम को जैसे ही सूर्यास्त हुआ, राजा, राजगुरु, साथ में दो तीन सैनिक और सेनापति निकल पड़े ये देखने के लिए कि किस राजकुमार ने किस तरीके से अपने राजमहल को भरा है। पहले राजमहल के पास पहुंचे। बहुत ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। पहले राजमहल के पास पहुंचे तो जैसे ही करीब जाने लगे कि राजा और राजगुरु ने अपना नाक भौं सिकोड़ा, क्योंकि बाहर तक दुर्गंध आ रही थी। राजा ने कहा कि पता नहीं मेरे इस बड़े बेटे ने क्या इस राजमहल में भरा है कि दुर्गंध आ रही है। राजगुरु ने कहा, राजन अंदर तक चलना तो पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि इसने क्या भरा है। अंदर गए, झांक कर देखा, चौंक पड़े, क्योंकि पूरा राजमहल किससे भरा था? गोबर के कंडों से, छाणों से, ठिपड़ियों से, घास फूस से। राजगुरु ने बड़े राजकुमार के पीठ पर हाथ रखा, दुआ की, आगे निकल पड़े। दूसरे राजमहल के करीब आए, वहां पर कपास भरा हुआ था, रुई भरी हुई थी। उसकी गंध के मारे राजा और राजगुरु को खांसी आने लगी, खंख पैदा होने लगी। वहां पर भी उन्होंने देखा, आगे बढ़ने लगे। राजा ने कहा, तीसरे राजकुमार के पास चलकर करेंगे क्या, वो तो वैसे भी अव्वल दर्जे का केवल मटर गश्ती करने वाला मेरा बच्चा है, केवल मटर गश्ती करने वाला मेरा बच्चा है, उसके यहां जाने का कोई मतलब नहीं है। राजगुरु ने कहा, राजन चलना तो पड़ेगा क्योंकि परीक्षा की वेला है। और जब वहां पहुंचने लगे तो दोनों राजकुमारों ने कहा, उसने कुछ नहीं भरा, यहां कोई गाड़ी वाड़ी नहीं आई, कोई ठेला गाड़ी नहीं आई, वो तो दो चार ठेले लेकर के आया और उसने अपने राजमहल में ले जाकर पटक दिया, वहां जाने का कोई मतलब नहीं है। राजगुरु ने कहा, राजन चलना तो होगा। और जैसे ही वे राजमहल के करीब जाने लगे, छोटे राजमहल के करीब कि तभी उन्हें दूर से बांसुरी की मीठी सुरीली तान आनी शुरू हुई। बांसुरी की मीठी सुरीली तान आनी शुरू हुई। थोड़ा और करीब बढ़े तो देखा कि राजमहल के बाहर तक रोशनी जगमगा रही है। राजगुरु और राजा अंदर चले गए। राजमहल में कदम रखा तो राजमहल में कदम रखा तो देखा कि उसने कुछ नहीं किया। राजमहल में चारों तरफ अलग-अलग स्थानों पर उसने दिए ही दिए सजा रखे थे और दियों की रोशनी वहां पर जल रखी थी। बीच में उसने, बीच में उसने कुछ फूलों के गुलदस्ते उसने सजा रखे थे और खुद, खुद झूले पर बैठा हुआ, झूले पर बैठा हुआ मस्ती से बांसुरी बजा रहा था। राजा ने कहा, राजगुरु मैंने पहले ही कहा था ये मेरा छोटा बेटा कोई काम का नहीं है। अरे मेरे दो बेटों ने भले ही कंडों से छाणों से ही राजमहल भरा, पर भरा तो सही, पर ये तो कुछ भी ना भर पाया, ये तो कुछ भी ना भर पाया। राजगुरु ने राजा से कहा, राजन ध्यान से देखो, राजमहल पूरा भरा हुआ है। राजन ध्यान से देखो, राजमहल पूरा भरा हुआ है। राजा ने पूछा, किस चीज से भरा हुआ है? राजा ने कहा, ध्यान से देखो। राजगुरु ने कहा, राजन ध्यान से देखो, चारों तरफ इसने भरा है। सबसे पहले तो इसने दियों के उजालों से राजमहल को भरा है, दूसरा इसने फूलों की खुशबू से राजमहल को भरा है, और तीसरा इसने बांसुरी के संगीत से राजमहल को भरा है। इसने राजमहल को भरा है सुगंध से, उजास से, संगीत से इसने भरा है। राजन अगर आप मेरा कहना माने तो मेरी समझ से आपके तीनों राजकुमारों में ये छोटा वाला बेटा ही इस राजगद्दी को पाने का हकदार है। मां ने मुझे बचपन में ये कहानी सुनाई थी। अब मैं अपनी सारी बात इस कहानी को माध्यम बनाकर कहूंगा और ये कहने का प्रयास करूंगा। मेरे भाई बहनों, अब गौर करके सुनिएगा कि हम में से प्रत्येक व्यक्ति के लिए आज ये चिंतन करने का विषय है कि हमारा जीवन भी एक राजमहल की तरह है। पर प्रश्न ये उठता है कि हमने अपने जीवन के राजमहल को, हमने अपने जीवन के राजमहल को कंडों से, छाणों से, घास फूस से, कपास से भरा है या संगीत से, सुगंध से या प्रकाश से भरा है।
सुगंध से भरा है, संगीत से भरा है, उजास से भरा है, हमने किस चीज से भरा है? अब हमें इस बात पर गौर करना है। यदि यदि आप अपने घर में रहते हैं और घर में रहते हुए आपकी मम्मी, आपकी मम्मी अगर आपके कारण दुखी है, तो क्या आप बता पाएंगे कि आपने अपने जीवन के राजमहल को कंडों से भरा है या सुगंध से? किससे भरा है? कंडों से भरा है। यदि आपकी पत्नी, यदि आपकी पत्नी आपके प्रति शिकायतों से भरी हुई है और उसे लगता है कि मेरा पति आज गलत चीज खाता है, गलत चीज पीता है, अपनी पत्नी के साथ मारपीट करता है, खुद सोचो, हमने अपने जीवन के राजमहल को गोबर के कंडों से भरा है, घास फूस से भरा है या संगीत से भरा है? किससे भरा है? गोबर से। अगर आपके बच्चे, अगर आपके बच्चे अपने माता-पिता से संतुष्ट नहीं हैं, माता-पिता के प्रति अगर शिकायतें करते रहते हैं, अथवा आपके बच्चे आपकी लाइन पर नहीं चल रहे, वे संस्कार युक्त नहीं हैं, तब भी मैं यही कहूंगा कि उनका जीवन हमने गोबर से भर दिया, हमने अपना जीवन भी गोबर से भर लिया। आज यदि हम, आज यदि हमारे माता-पिता, हमारे घर के परिजन, हमारे समाज के लोग हमारे प्रति अगर संतुष्ट नहीं हैं, तो इसका मतलब यह है कि हमने अपने जीवन को गोबर के छाणों से, कंडों से भर डाला है। आज अगर आप मीटिंग में बैठे हैं, दस लोगों के बीच में बैठे हैं और आप हो हल्ला करने लग जाते हैं, इसका मतलब यह हुआ कि हमने अपने जीवन के राजमहल को धूल धानी, राख छाणी, कचरा पट्टी से हमने भर डाला। और वहीं अगर, वहीं अगर जब आप घर जाते हैं, घर जाते हैं, पत्नी आपको दरवाजे पर खड़ी हुई मिलती है, आपका अभिवादन करती है, क्योंकि उसे पता है अब उसका पति आने वाला है, अब उसका पति आने वाला है, आने का वक्त हो गया है। वो दिन भर आपके इंतजारी कर रही थी। आप समय पर अपने घर पहुंचे, समय पर अपने घर पहुंचे, पत्नी ने आपका अभिवादन किया, आप घर पहुंचते ही सुकून प्राप्त करते हैं। आपको लगता है आप अपने ऐसे घर में आ गए हैं जहां पर कि स्वर्ग का निवास होता है। हम में से हर कोई व्यक्ति इस बात के लिए अपने आप को जागरूक कर ले, अवेयरनेस साधे, मूल्यांकन करे और मूल्यांकन करके देखे कि हमारे जीवन में कहाँ कंडे हैं, कहाँ संगीत है, कहाँ छाणे हैं, कहाँ सुगंध है, कहाँ हमने घास फूस इकट्ठा कर रखा है और कहाँ हमारे जीवन में उजास और आलोक समाया हुआ है। मेरे जीवन का निरीक्षण मैं करता हूं, आपके जीवन का निरीक्षण आपको खुद को करना होगा। मेरे जीवन की मरम्मत मैं करूंगा, आपके जीवन की मरम्मत आप करेंगे। मेरे जीवन को दुरुस्त मैं करूंगा और आपके जीवन को दुरुस्त आप करेंगे। हमने यहां पर लगातार लगातार सवा महीने तक सत्संग करके मानव समाज को इस बात के लिए ही प्रेरित और आंदोलित किया था कि हर व्यक्ति के जीवन से जहां जहां भी कंडे पड़ रहे हैं, जहां जहां पर भी छाणे, गोबर, घास फूस हमने इकट्ठी कर रखी है, एक एक तिनके को समझो और एक एक तिनके को निकाल निकाल कर फेंकते चले जाओ। जिसने फेंका उसका जीवन दुरुस्त हुआ, जिसने निकाल करके अपने घर से कचरा निकाला उसका घर साफ सुथरा हुआ, और जो न निकाल पाया अभी भी उसके लिए भारी है।